पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा माता पारवती, महादेव को एक महायोगी मान, उनकी सेवा के लिए तो आचुकी थी किन्तु अब तक ना ही महादेव और ना ही माता की द्रिष्टी ही एक दूसरे पर पड़ी थी यह कैसा सुपनों जैसा दृष्टी उत्पन हुआ, ऐसा प्रतीत हुआ मुझे, जैसे किसी पीते हुए समय की पुन्रा वृत्ती हुए हुए मैंने वचन दिया था, मैं महायोगी जी के ध्यान में तनिक भी बाधा नहीं डालूँगी महादेव को यदी कुछ आभास भी हो रहा है, तो वो अपनी भावनाव को नाकार रहे हैं और अपने ध्यान में इतने गहरे जाते जा रहे हैं, कि बहन पारवती के इतना निकट होने पर भी उनकी उपस्थिती को स्विकार नहीं कर पा रहे हैं माता पारवती महादेव की सेवा में डूब गई, और महादेव अपने ध्यान में लीन रहे और माता ने भी कभी अपनी द्रिष्टी उठा कर महादेव की दर्शन नहीं किये बस इसी प्रकार समय बीटने लगा, कब दिवस होता और कब रातरी, माता को इसका ध्यान ही नहीं रहा वो तो बस महादेव की सेवा में ही खोई रहती, किन्तु वहीं दूसरी ओर वो अट्टा सुर, तार का सुर के पास पहुचने के लिए निरंतर प्रयास कर रहा था महराज, महराज, महराज दूर हटो दोष्ट, ये ऐसे नहीं मानेगा अरे, ये विशाल काई पक्षी तो सीधा महराज, तार का सुर के कक्षकी और ही चला आ रहा है हमें इसे रोक ना होगा आहाज, कर दो हमें कोझे प्ला के वी तो हमें खिएश कर दोस्तर के महरां प्ला महराज, कर दोस्तर के कि अबिए बाट, बात, कर दोस्तर डेम कम कर दो तो कि रहाज वोपि दूसेरे से परिचित ही ओ पा रहे थे इसी प्रकार दिवस पर दिवस पीटते जा रहे थे देवताओं की अधीर्ता बढ़ती ही जा रहे थे और साथ ही वो दिन प्रते दिन शक्तिहीन होते जा रहे थे शक्तिहीन हो रहे थे देवता हाँ क्योंकि तारकासुर ने यग्य में तारकाय नमस्वाहा का उच्छारण अनिवार्य कर दिया था और अब यग्य में उसके नाम की आहुती दी जाने लगी थी अर्थात यग्य के अग्नी में दी जाने वाली आहुती के उर्जा देवताओं तक ना पहुँचकर तारकासुर के शरीर में समाहित होकर उसे ही शक्ति प्रदान कर रही थी हाँ इसलिए अब ये और भी महत्वपूर्ण होता जा रहा था कि महादेव और माता पारवती परस पर दर्शन करें और अब देवता भी समझ गए थे दैने ये अवस्था में सभी देवगण सहायता की गुहार लिये ब्रह्मदेव के पास पहुचतो गए किन्तु उस स्थिती में स्वयम ब्रह्मदेव भी किम करतव ये विमूर थे अंतता फिर विवश होकर इंद्रदेव ने सोचा कि अब उन्हें ही माता आदी शक्ति और महादेव को एक दूसरे के निगट लाने के लिए कुछ करना होगा कामदेव कामदेव अब महादेव के मन में देवी आदी शक्ति के प्रती आकर्शन उत्पन करना ही अंतिम उपाए महाराज यदि आपके मन में कोई जिग्यासा उत्पन हो रही है तो उससे शांत कर लीजे देवराज इंद्री की ये योजना कामदेव का आवाहन करने की क्या ये उचित था हां ब्रामर देवता माता तो वहीं महादेव की सेवा में उनकी निकट थी तो कभी न कभी ऐसी स्थिती अवश्युत पन्न होती जब महादेव अपने नेत्र खोलते और उनकी द्रिष्टी माता पार्वती पड़ जाती पर्वतराज हिमावन के परिवार में माता शैल पुत्री के रूप में माता आदिशक्ती के जन्म की परतिक्षातो देवतागण ने बड़े धीरच के साथ की थी ये वी तो एक लीला ही थी कि महादेव सोयम हिमाले की एक गुफा में समाधी में लीन थे अर्थात सभी कुछ एक दिवी योजना के अनुरूप होता ही प्रतित हो रहा था अब अवश्यवोपल आने ही वाला था तो देवराज इतने उतावले क्यों हो गय थे माता महराज यही तो परिक्षा है जब सब कुषल हो तो धर्म के पत पर स्थिर रहना सरल होता है किन्तो इश्वर के प्रति श्रद्धा और विश्वास की परिक्षा तो संकट के समय ही होती है देवराज इंद्र का धैर ये चूग गया था जहां ब्रह्मदेव और नारायन को ये अटल विश्वास था कि देव ये योजना के अनुसार ही इस संकट का निवारन संभावादी वहीं देवराज इंद्र धीरज खोकर शीगरता करना चाहते थे और यही उनकी परिक्षा भी थे जिसमें वो बिफल होती है काम देव घिमेस्वर में बूलिए है काम देव ही हमारी साहता कर सकते हैं दुश्च करी देवराज कि अपकी योजना क्या है वायुदेव महादेव लिश समय भावशूनि में संसार से विरक्त हैं वो उनकी किसी के विप्रती कोई भी आ सकती नहीं है इसलिए हमें उनकी विरक्ती की भावना को दूर करने के लिए आ सकती चाकरत करनी होगी और उनके भीतर आ सकती की भावना तभी प्रकट होगी जब उनके रिधाय में प्रेम, अनुराग और काम के भावना चाकरत होगी तभी तो वो माता पारवधी के प्रधी आकर्शित होगी और काम के भावना चाकरत करना तो कामदेव कदायत वैना देवराज, हम इस प्रकार मद्यम्न सवर्म हैं, इस योजना की चल्चा क्यों कर रहे हैं? ब्रहमदेव भी यही है, हमें उनसे विमर्श करना चाहिए इसलिए अगनी देव क्योंकि ब्रहमदेव हमारी योजना को कभी भी स्विकार नहीं करेंगي तो फिर हम वो क्यों करें जो ब्रह्मदेव को सुविकार ना हो भायुदेव हाथ अपनी आवस्ता की चिंता कीचे क्योंकि ताड़ का सुने केवल आप ही को नहीं हम सभी देवताओं को प्रभावद कर रहा है उसने हमसे हमारा आहार हमें प्राप्थ होने वाली यग क्योंकि हविश्य हम से चीन ली हर्थात हम निराहार होने पर विवश है हम निरंतर अशक्त होते जा रहे हैं तो आप भी बताई हम ऐसे ही प्रतिक्षा करते रहें या फिर इस आवस्ता से निपटने का कोई समाधा ठोंडे जिसके लिए मेरे पास एक योजना है तो बताईए देवकन क्या आप सभी मेरे साथ हैं बातवा नहीं उचित है देवराज आपकी योजना उचित है काम देव काम देवराज ned सो अज़ इसान है स्वाध्मी स्वामी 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 कहा है आप स्वामी स्वामी कहा डूंडू मैं आपको स्वामी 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 अपको स्वामी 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 अद्भूथ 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 प्रिये क्या हुआ अद्भूथ अब कहा चले गए थे स्वामी मैं आपको कपसे ढून रही थी मुझे ढूंडने के लिए तुम्हें तो बस अपने हृदे में जहाकने के आवश्यक्ता थी मैं तो तुम्हें वहीं मिल जाता प्रिये मैं मैं इतनी चिंतित थी क्योंकि कुछ अवधी पहले मेरा दाइना नेत्र फड़क कर एक अप्शगुन प्रस्तुत कर रहा था फिर किसी प्रकार मुझे नीद्रा आ गई और मैंने आपको लेकर एक दूस्व अपन देखा जब मेरे नेत्र खुले तब मैंने देखा कि आप वहां नहीं थे शिंता के कारण मैं इतनी हताश हो गई कि मुझे लगा कि मेरे प्रान ही छूट जाएंगे और आप है कि मेरा उफास कर रहे हैं प्रिये रती जहां हम दूनों उपस्थित होते हैं वहां तो सदैव सब कुछ शुभी होता है रती संसार का समस्त सौंदर है हमसे ही तो है हम है तब ही तो प्रेमी प्रेमिका परस पर प्रेम करते हैं प्राणियों की संतान होती है परिवार और समाज का निर्मान होता है और इसी तरह संसार का चक्र आगे बढ़ता है आप मुझे सता रहे हैं न स्वामी लीजे अब मैं आपको सताती हूं और बनो करे क्यों गको सता है कि के लिए इधन को बिल्या है क्या क्या पर संक कहें न स्वामी बैसा जिन ओ knife link रखना , पूरी करते को चाहिए– पूलस जोरी कार сюжा कर दो कर दो कर दो. कर दो को क्लिए दिर दे जो कि अजया जोगा जो रिए जो नवां, जो रना मंषिवा, जो रहाँ दो रहाँ, जो रहाँ, अुझा। खाम देव खाम देव खाम देव खाम देव इंद्र कामदेव के निकट पहुँश ही गए हाँ माता मुझे देवी रती की वेदना से पूर्ण साहनुभूती है उन्हें पूर्वाभास हो रहा था कि कुछ अनिष्ट घटने वाला है हाँ माता किन्तू जो होने वाला था उसका तो देवी रती और कामदेव को अनुमान भी नहीं था इंद्रदेव तो समुचित तैयारियों से वहां पहुँचे थे तैयारी? हाँ महराज इंद्रदेव कामदेव को ऐसा कारिय सौपने आये थे जो आत्मघात से कम ना था ब्राहम देवराजिन देवराज आप इतने चिंतित निरुट साहित क्यों लग रहे हैं क्या बात है हंत निकट शेगर ही संसार का अन्थोक देवराज यह आप क्या कह रहे हैं आप कामदेव हैं जहां पर काम की भावना की अत्यान तावशकता है कामदेव आपको महादेव के भीतर काम और आकर्शन जाकरत करना ही होगा देवराज कामदेव अवश्य हूँ मैं किन्तु मेरी भी कुछ सीमाए हैं और फिर आप तो महादेव को प्रभावित करने की बात कर रहे हैं उनके मन में कामभावना जाकरत करना मैं ये कैसे समधाव कर सकता हूँ मैं वेवश हूँ देवराज कामदेव ने मना कर दिया तो क्या इसका अर्थ यही हुआ कि संकट टल गया था गुणेश्ची संकट अभी टला नहीं था अपितु ये तो एक बहुत बड़े महा संकट का आरंभ था नियती का चक्र अपनी गती से चलता है हमें धैरी पूर्वक उचित समय की प्रतीक्षा करनी चाहिए दाता की परिक्षा दुर्भिक्ष में एक मित्र की परिक्षा आपत्ती के समय में मैं यहां देवराज हिंद्र होने के नाते नहीं आपके मित्र के रूप में उपस्तित हो आओ आज आपकी पित्रता की परिक्षा है कामदेव इस हवते की कहानी में देखी माता के ब्रह्मचार ने रुकी कथा विग्धरता गरिश में